राधे राधे, जय श्री कृष्णा। अब तक हमने वैशाख मास के 18 अध्याय सुने और वैशाख मास की कथा कहानियाँ और महात्म्य भी सुने। आज हम वैशाख मास का 19वां अध्याय सुनेंगे। साथ ही इस अध्याय में वैशाख मास के स्नान की कहानी और अंत में हरि की प्रिया तुलसी महारानी की आरती सुनेंगे। आइए सबसे पहले हम वैशाख मास का 19वां अध्याय सुनते हैं। श्रुतदेव ऋषि राजा श्रुतिकीर्ति से बोले कि हे राजन, आज मैं तुम्हें वैशाख मास के महात्म्य का फल सुनाता हूँ। हे राजन, इस संबंध में मैं तुम्हें एक पुराना इतिहास कहता हूँ, तुम ध्यान से सुनो। पांचाल देश के एक राजा था, उनका नाम भूरी यश था। उनके पुरुयश नाम का एक पुण्य आत्मा, धार्मिक, सत्यवादी व बुद्धिमान पुत्र था। पिता के मरने के बाद राज्य का उत्तराधिकार पुरुयश के हाथ में आ गया। वह पुरुयश राजा अपनी प्रजा का पालन अपने पुत्र के समान ही करता था। वह धर्म पूर्वक व न्याय पूर्वक राज्य कर रहा था। प्रजा भी अपने राजा को बहुत पसंद करती थी, परंतु प्रारब्ध तो सबको भुगतने ही पड़ते हैं। पूर्व जन्म के कर्मों का फल तो हर किसी को भुगतना ही पड़ता है। उस पुरुयश के भी कुछ कर्म दोष थे जिनका दंड उसे भोगना था। हे राजन, पूर्व जन्म में पुरुयश ने जलदान नहीं किया, इसी कारण उसका राज्य उससे छिन गया। उसकी संपत्ति, वैभव, धन सब नष्ट हो गया। राज्य पर अकाल पड़ गया। पड़ोसी राज्यों ने जब पुरुयश को बलहीन देखा तो शत्रु राजाओं ने उसके राज्य पर आक्रमण करके उससे उसका राज्य छीन लिया। बेचारा वह राजा पुरुयश अपनी पत्नी व पुत्रों को साथ लेकर जान बचाकर जंगलों में भाग गया और पर्वतों की गुफाओं में जाकर उसने शरण ली। राजा पुरुयश ने वहां तिरपन साल बड़ी कठिनाई से बिताए। जंगल के कंद मूल पत्ते खाकर अपना जीवन यापन कर रहे थे। तब एक दिन राजा के मन में विचार आया कि मैंने अच्छे कुल में जन्म लिया, न मैंने कभी किसी का दिल दुखाया, हमेशा मैंने धर्म पूर्वक व नीति संगत राज्य किया, फिर मेरा पौरुष कहाँ चला गया? मैंने ऐसा कौन सा पाप कर दिया जिसकी मुझे यह सजा भोगनी पड़ी, जिससे मेरा राज्य, सुख, धन, वैभव सब छिन गया और मुझे वन वन में ठोकरें खाकर रहना पड़ रहा है। मैं बड़ी मुश्किल से अपना और अपने परिवार का गुजर बसर कर रहा हूँ। तभी राजा को अपने गुरु की याद आई।
तो राजा अपने गुरु की स्तुति करने लगा। राजा के इस तरह भक्ति पूर्वक गुरु स्तुति करने से वहां दो मुनिवर याज और उपयाजक नाम के गुरु उपस्थित हो गए। जैसे ही राजा ने उन गुरुओं को देखा तो राजा को महान आश्चर्य हुआ। राजा ने खड़े होकर भक्ति पूर्वक उनके चरण छूकर शीश नवाया और उनका स्वागत किया। वनवास में दुखी, राज चिन्ह से हीन, फटे वस्त्र, उलझे बालों में वह राजा करुण रुदन करने लगा। उन मुनिवरों के चरणों में गिर पड़ा। तब उन मुनियों ने राजा को उठाया और अपने पास अपने आसन पर बैठाया। उसके बाद राजा ने पुष्प और कंद मूल फल आदि से मुनियों की पूजा करी। तब उन मुनियों ने राजा से पूछा कि हे राजन, जो भी तेरे मन में है उसे बता, हम तेरे दुख को दूर करने ही आए हैं। तब पुरुयश राजा मुनिवरों से बोला कि हे मुनिवरों, मैंने एक अच्छे कुल में जन्म लिया। मैंने हमेशा ब्राह्मणों, साधु सन्यासियों, पितरों, देवताओं का पूजन किया। मैंने कोई पाप कर्म नहीं किया। अपनी प्रजा का पालन मैं पुत्र के समान कर रहा था। निर्धनों, गरीबों, जरूरतमंदों को अन्न, वस्त्र, रुपया दान किया। नगर में कुएं, तालाब, प्याऊ, बावड़ी, बगीचे लगवाए, छायादार वृक्ष लगवाए। गुरु की भक्ति में मैं हमेशा लीन रहा। फिर मेरे कौन से पाप कर्म से मेरी यह दशा हुई? मेरा सारा वैभव, धन, राज्य सब छिन गया। शत्रुओं ने मेरे राज्य को मुझसे छीन लिया। मेरे मंत्री, मेरी प्रजा सब मुझसे दूर हो गए। मैं इस वन में कठोर दुख भोग रहा हूँ। मेरे भाई, बंधु, परिवार कोई नहीं रहा। मैंने निष्पाप होकर राज्य किया, फिर क्यों मेरे राज्य पर अकाल पड़ा? इसका क्या कारण है? आप मुझे विस्तार से बताइए। राजा के दीनहीन वचन सुनकर उन मुनियों ने थोड़ी देर के लिए अपनी आंखें बंद करी और राजा के पूर्व जन्म के कर्मों पर विचार किया। तब उन मुनियों ने आंखें खोली और कहा कि हे राजन, तू अपने दुख का कारण सुन। हे राजन, तू अपने पूर्व जन्म के पाप कर्मों का फल भोग रहा है। पहले दस जन्म में तू घोर पापी व्याघ्र रहा। दसवें जन्म में भी तू बड़ा निर्दयी था। व्याघ्र का जन्म धारण करके तू प्राणियों का वध करता था। तेरे सारे पाप कर्म यमराज के तुल्य ही थे। हे राजन, तू दसवें जन्म में गौड़ देश में जन्मा और तू बुरे कर्मों में लगा हुआ था। जीव हिंसा, पशु पक्षियों को निर्दयापूर्वक मारता था, साथ ही मनुष्यों का भी वध करता था तथा उन्हें निर्दयता से कष्ट देता था। तब एक बार की बात है, तेज धूप से व्याकुल दो धनी वेश्या और एक वेद वेदांग को जानने वाले कर्षण मुनि उस वन से गुजरे, जिनके सिर पर जटा, दह पर छाल के वस्त्र, हाथ में कमंडल था। उन्हें आता देखकर तूने उन तीनों का रास्ता रोका। धनुष बाण दिखाता हुआ खड़ा हो गया। तब तूने एक धनी वेश्या को मारकर उसका सारा धन लूट लिया। यह देखकर दूसरा धनी वेश्या अपना धन घास फूस में छिपाकर अपनी जान बचाकर वहां से भाग गया। तब कर्षण मुनि मारे जाने के भय से व्याकुल होकर थरथर कांपने लगे और बेहोश होकर गिर पड़े। तब तूने उस ऋषि को ताड़ के पंखे से हवा करी, उन्हें शीतल जल पिलाया तो उनकी बेहोशी टूट गई। तब तू उन मुनि से बोला कि हे ऋषिवर, तुम्हें मुझसे तनिक भी डर नहीं होना चाहिए। मैं गरीबों व निर्धनों को नहीं मारता। तुम्हारे फटे वस्त्र, टूटे बर्तन लेकर भला मैं क्या करूँगा? तुम तो यह बताओ कि उस दूसरे वेश्या ने अपना धन कहाँ छिपाया। अगर तुम मुझे सत्य बता दोगे तो मैं तुम्हें जीवित छोड़ दूंगा। तब कृष्ण मुनि ने जान बचाने के लिए सत्य बता दिया और बताया कि उस वेश्या ने भागते हुए अपना सारा धन घास फूस के नीचे छिपा दिया। तब तुमने ऋषि से कहा कि तुम निडर होकर यहाँ से अपने गंतव्य स्थान की ओर चले जाओ। यहाँ से थोड़ी दूर एक तालाब है, वहाँ का शीतल जल पीकर अपना परिश्रम और थकान दूर कर लेना और यह ताड़ का पंखा भी ले जाओ, इससे तुम्हें गर्म हवा का एहसास नहीं होगा। चलो मैं तुम्हारे साथ आगे तक चलता हूँ, लेकिन पीछे से राजा के सिपाही मुझे ढूंढते हुए आ रहे होंगे, इसलिए मैं तुम्हारे साथ दूर तक नहीं चलूंगा। याज और उपयाजक आगे बोले कि हे राजन, उस दसवें जन्म में तुमने वैशाख मास में उस कर्षण मुनि की सेवा करी, उसे ताड़ का पंखा दान में दिया। उस सेवा के परिणाम स्वरूप तुम इस जन्म में प्रतापी राजा बने, लेकिन तुमने उस ऋषि को तालाब का जल लाकर नहीं दिया और न ही तुम उन्हें तालाब तक लेकर गए, इसलिए तुम्हें धन वैभव राज्य का सुख प्राप्त नहीं हुआ। हे राजन, यदि तुम अपना सारा वैभव, धन, राज्य और अपना सम्मान पुनः चाहते हो तो तुम विषाक्त धर्म का पालन करो, तो तुम्हें तुम्हारा संपूर्ण सुख पुनः प्राप्त हो जाएगा। तब राजा पूछने लगा कि हे मुनिवरों, आप मुझे वैशाख धर्म के बारे में विस्तार से बताइए, मैं सुनना चाहता हूँ। तब मुनिवर बोले कि हे राजन, इस मास का नाम माधव मास है और तृतीया तिथि अक्षय तृतीया कहलाती है। इस दिन किया गया दान, व्रत, सेवा अक्षय फल देती है। इसलिए हे राजन, अक्षय तृतीया के दिन तुम दूध देने वाली गाय बछड़ा सहित योग्य ब्राह्मण को दान में देना। तेरा सारा कोष धन धान्य से भरा हुआ मिलेगा। तुझे कुबेर के समान खजाना प्राप्त होगा और छत्र दान करने से तुम्हें राज्य का सुख पुनः प्राप्त हो जाएगा। तुम विधिवत वैशाख मास का स्नान करो, माधव भगवान की पूजा और स्तुति करना, तो तुझे सारे सुख पुनः प्राप्त हो जाएंगे। इसके अलावा विष्णु भगवान की सोने या चांदी की दिव्य प्रतिमा दान करने से तेरी ही विजय होगी। दसों दिशाओं में तेरा यश कीर्ति फैलेगी। अगर तेरी इच्छा दीर्घायु शतायु पुत्र पाने की है तो तू प्राणियों के लिए वैशाख मास में प्याऊ लगवा, छायादार वृक्ष लगवाओ। हे राजन, वैशाख मास के इन धर्मों को करने से सब तुझे चाहने लगेंगे। वे सब जो तेरे विरोधी हो गए थे वे सब तेरे वश में हो जाएंगे। ऐसा कहकर याज और उपयाजक पुनः अपने लोक में चले गए। उसके बाद उस राजा ने अपने पराक्रमी पुरोहितों के कथनानुसार वैशाख धर्म का पालन किया, विष्णु भगवान की पूजा करी, दान पुण्य किया, जिसके प्रभाव से वह राजा अपनी बची हुई सेना लेकर अपने नगर में पहुंचा और अपने शत्रुओं राजाओं से युद्ध किया, जिससे पुरुयश राजा की जीत हुई। इस बार पुरुयश राजा ने अपना खोया हुआ राज्य पुनः प्राप्त कर लिया। उसके बाद राजा पुरुयश ने पूरी नगरी में यह ढिंढोरा पिटवा दिया कि सभी को वैशाख मास का स्नान दान पुण्य करना चाहिए, सभी को वैशाख धर्मों का पालन करना चाहिए। इसके बाद वह राजा एक हजार साल तक राज्य का सुख भोग कर मरने के बाद स्वर्ग को प्राप्त हुआ। वैशाख मास में सात दिन तक बरकत देवता की कहानी सुनने, व्रत करने से मनुष्य का घर धन धान्य के भंडार से भर जाता है। आइए अब हम बरकत देवता की एक पौराणिक सच्ची कहानी सुनते हैं। एक गांव में एक साहूकार परिवार था। साहूकार पति पत्नी बड़े ही धार्मिक प्रवृत्ति के थे। उनके पांच बेटा बहू थे। साहूकार के चार बेटों के तो औलाद हुई, लेकिन पांचवें बेटे के औलाद नहीं हुई। साहूकार दंपति ने अपनी पांचवी बहू का अनेक जगह इलाज करवाया, खूब मनौतियां मांगी। ऐसी कोई जगह नहीं छोड़ी जहां उन्होंने मनौती न मांगी हो। फिर एक दिन पांचवी बहू को भी गर्भ ठहर गया और दसवें महीने में उसे एक सुंदर कन्या का जन्म हुआ।
साहूकार दंपति की खुशी का तो ठिकाना ही नहीं रहा, क्योंकि उनके परिवार में तीन पीढ़ी तक किसी को भी लड़की नहीं थी। उनके परिवार में तीन पीढ़ी के बाद कन्या का जन्म हुआ था। साहूकार दंपति ने पूरे गांव में खुशियां मनाई। साहूकार दंपति ने पूरे गांव में मिठाइयाँ बांटी। साहूकार दंपति ने अपनी पोती का नाम रत्नावती रखा। खूब नाजों से, लाड़ प्यार से उसका पालन पोषण होने लगा। धीरे धीरे रत्नावती बड़ी होने लगी। रोज की तरह जब साहूकारनी मंदिर जाने लगी तो उसकी पोती बोली कि दादी, मैं भी आपके साथ मंदिर चलूंगी। अब साहूकारनी अपनी पोती को साथ लेकर मंदिर जाने लगी। इस तरह समय बीतने लगा। जब वैशाख का महीना आया तो हमेशा की तरह दोनों दादी पोती मंदिर में गई। वहां उन्होंने देखा कि मंदिर में कुछ औरतें वैशाख मास का महात्म्य सुन रही थी और कथा कहानियों को सुन रही थी। तो दोनों दादी पोती भी वहीं बैठकर कथा कहानियों को और वैशाख मास के महात्म्य को सुनने लगी। एक दिन मंदिर में एक औरत ने बरकत देवता की कहानी सुनाई और कहा कि वैशाख मास में सात दिन तक बरकत देवता की कहानी को सुनने, सात दिन बाद व्रत का उद्यापन करने से घर में अन्न धन के भंडार भरते हैं, घर में हमेशा बरकत रहती है। तब साहूकारनी ने भी सात दिन तक व्रत किया, सात दिन तक कहानी सुनी और आठवें दिन व्रत का उद्यापन कर दिया। कहानी दोनों दादी पोती ने सुनी थी, लेकिन उद्यापन सिर्फ साहूकारनी ने ही किया। इस तरह देखते देखते समय बीतने लगा। कुछ ही वर्षों में रत्नावती विवाह योग्य हो गई। तब दादा दादी ने अपनी लाडली पोती के लिए बहुत अच्छा घर वर ढूंढा। खूब धूमधाम से रत्नावती का विवाह किया गया। खूब दान दहेज दिया गया। शादी के बाद रत्नावती जब ससुराल में आई तो सभी बहुत खुश थे। ससुराल में चार जनों का छोटा सा परिवार था। सास ससुर, रत्नावती और उसका पति। सास खाना बनाती थी और रत्नावती झाड़ू बुहारी का काम करती थी। सास खाना बनाने के बाद पहले अपने पति को और पुत्र को खिलाती, फिर खुद खाती और बचा हुआ खाना बचा कुचा कढ़ाई की खुरचन निकालकर थाली में परोस कर रख देती। रत्नावती उसी बची कुची खुरचन को खाकर पानी पी लेती थी। धीरे धीरे रत्नावती कमजोर पड़ने लगी। तब एक दिन रत्नावती के पति ने अपनी पत्नी से पूछा कि हम घर में सिर्फ चार जने हैं, घर में किसी चीज की कोई कमी भी नहीं है, फिर तुम दिनों दिन कमजोर क्यों होती जा रही हो? तुम्हें किस बात का दुख है, मुझे बताओ। तब रत्नावती अपने पति से बोली कि आपकी माँ आप सभी को भर पेट भोजन खिलाती है और मुझे बची कुची कढ़ाई की खुरचन परोस कर देती है, मुझे खाने को ही नहीं मिलता तो कमजोर और थक तो जाऊंगी ही। तब उसके पति ने कहा कि मेरी माँ ऐसा क्यों करेगी, ऐसा करना कल से तुम मेरी थाली का भोजन करना।
मैं तुम्हारा परोसा हुआ भोजन खाऊंगा। दूसरे दिन से रत्नावती का पति कोई न कोई बहाना बनाकर खाने की थाली को खुद के कमरे में लाने लगा। कभी कहता मेरे सिर में दर्द है, कभी कहता मुझे अभी भूख नहीं है, बाद में खाऊंगा। इस तरह अच्छा खाना अब रत्नावती खाने लगी और खुरचन व बचा कुचा खाना रत्नावती का पति खाने लगा। धीरे धीरे रत्नावती के पति का भी स्वास्थ्य बिगड़ने लगा। रत्नावती का पति कमजोर पड़ने लगा। तब रत्नावती की सास अपने बेटे से बोली कि बेटा, मैं तुझे रोज अच्छे से अच्छा खाना खाने को देती हूँ, फिर भी तू दिन पर दिन कमजोर क्यों होता जा रहा है? तब बेटा अपनी माँ से बोला कि माँ, मैं रोज बचा हुआ खाना जो तुम रत्नावती को परोसती हो वो खाता हूँ और मेरे हिस्से का खाना रत्नावती खाती है। जैसा खाना खाऊंगा शरीर भी तो वैसा ही होगा। माँ, हम ले देकर चार जने हैं, तुम रत्नावती को खुरचन वाला खाना क्यों देती हो? वो भी किसी की बहन बेटी है। तब रत्नावती की सास ने घर की चाबी रत्नावती को सौंप दी और बोली कि बहू, आज से तुम खाना बनाओगी और घर का देखभाल भी तुम ही करोगी, अब हम आराम करेंगे। उस दिन रत्नावती ने ढेर सारा खाना बनाया, दाल चावल पूड़ी हलवा सब्जी। फिर उसने सबसे पहले सास ससुर को खिलाया, फिर पति को खिलाया। सबके भोजन कर लेने के बाद जब रत्नावती भोजन करने के लिए बैठी तो सब साफ मिला। उसे खुरचन भी नसीब नहीं हुई। उसे उस दिन भूखा ही सोना पड़ा। दूसरे दिन उसने पहले दिन से ज्यादा भोजन बनाया, लेकिन फिर उसके लिए कुछ नहीं बचा। रत्नावती मनी मन सोचने लगी कि जब सास भोजन बनाती थी तो उसे खुरचन तो खाने को मिलती थी, अब जब से मैं खुद भोजन बनाती हूँ और सबके भोजन खाने के बाद मैं भोजन करने बैठती हूँ तो मेरे लिए तो कुछ बचता ही नहीं है। धीरे धीरे रत्नावती फिर सूखने लगी, उसका स्वास्थ्य फिर से गिरने लगा। तब एक दिन रत्नावती के पति ने अपनी पत्नी से कहा कि अब तो तुम स्वयं भोजन बनाती हो, तुम फिर भी कमजोर हो रही हो, तुम्हें कौन खाना खाने से रोकता है? तुम अच्छे से अच्छा खाना बनाओ और खाओ। तब रत्नावती दुखी होकर अपने पति से बोली कि जब आपकी माँ भोजन बनाती थी तो मुझे खाने को खुरचन तो मिल जाती थी, लेकिन अब मैं जब खुद ज़्यादा से ज़्यादा भोजन बनाती हूँ, लेकिन आप सबके भोजन खा लेने के बाद जब मैं भोजन करने बैठती हूँ तो मुझे सब खत्म मिलता है।
रत्नावती के पति ने अपनी माँ को भी यह बात बताई। तब एक दिन रत्नावती अपने पति के साथ मायके गई। मायके में सभी ने रत्नावती की हालत देखी तो, तो सभी ने रत्नावती से पूछा कि बेटी, ससुराल वाले तुझे खाने को रोटी नहीं देते हैं क्या? अच्छे से नहीं रखते हैं क्या? सच सच बताओ। तब रत्नावती के दादा दादी, माँ पिता और चाचा चाची और भाइयों ने रत्नावती के दुख को जानने के लिए उत्सुक थे। तब रत्नावती ने पूरी सच्चाई बताई कि रोज मैं ज़्यादा से ज़्यादा भोजन बनाती हूँ, लेकिन सभी के भोजन करने के बाद जब मैं भोजन करने बैठती हूँ तो मेरे लिए कुछ बचता ही नहीं, मुझे तो खुरचन भी खाने को नहीं मिलती। तब रत्नावती की दादी को पूरी बात समझ में आ गई। रत्नावती की माँ और दादी ने रत्नावती को बरकत की कहानी सुनाई, व्रत करवाया लेकिन उद्यापन नहीं करवाया था। यह उसी का पाप दोष उसे लग रहा था। रत्नावती से अन्न देवता रुष्ट हो गए थे। तब रत्नावती की माँ और दादी ने रत्नावती से बरकत देवता के व्रत का उद्यापन करवाया। उसके बाद कुछ दिनों तक रत्नावती मायके में ही रही। उसके बाद उसके माता पिता ने रत्नावती को खूब सारा धन देकर जवाई के साथ विदा कर दिया। जब रत्नावती ससुराल में आई तब उसने अपने सास ससुर और पति को बरकत देवता की कहानी और व्रत वाली पूरी बात बताई। तब रत्नावती के सास ससुर और पति ने कहा कि हम भी वैशाख मास में बरकत देवता का व्रत करेंगे, हम भी वैशाख मास में बरकत देवता का सात दिन तक व्रत करेंगे और सात दिन के बाद उद्यापन करेंगे। तुम हमें कहानी सुनाना, हम हुक्कारा भरेंगे। उसके बाद जब वैशाख का महीना आया तो रत्नावती, उसके सास ससुर और पति ने बरकत देवता का व्रत किया, पूजा करी और सात दिन के बाद बरकत देवता के व्रत का उद्यापन किया और विष्णु भगवान के मंदिर में मिश्री मावे की मिठाई, नारियल और 101 रुपया दक्षिणा के चढ़ाए। सभी ने भगवान से घर की बरकत बनी रहे इसकी प्रार्थना करी। अन्न देवता का हमारे ऊपर आशीर्वाद बने रहे। और वहां उन्होंने ढोक लगाई और घर आए। घर आने के बाद रत्नावती ने खाना बनाया। उसके बाद उसने अपने सास ससुर और पति को खाना खिलाया। सबके भोजन करने के बाद जब रत्नावती भोजन करने के लिए बैठी तो उसे सभी बर्तन भरे हुए मिले। रत्नावती ने भर पेट भोजन खाया। रत्नावती के दिन अब अच्छे से गुजरने लगे। घर में खूब धन धान्य हो गया। उसके हाथ में भी बरकत आ गई। साल भर बाद उसे दो जुड़वा पुत्र पैदा हुए। अब अन्न देवता रत्नावती से रुष्ट नहीं थे, उनके ऊपर अन्न देवता का आशीर्वाद हो गया था।
हे अन्न देवता, हे बरकत देवता, जैसे आपने रत्नावती के साथ पहले किया वैसे किसी के साथ मत करना, जैसे बाद में किया वैसे सबके साथ करना। कहानी कहने वाले के साथ, सुनने वाले के साथ और हुक्कारा भरने वाले के साथ। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। आइए इस अध्याय में हम वैशाख मास के स्नान की एक पौराणिक कहानी सुनते हैं। पूरे वैशाख मास में भगवान विष्णु के तुलसी चरणामृत को पीने, सिर पर धारण करने का चमत्कारी फल मिलता है। इस अध्याय में आज हम उसी कहानी को सुनेंगे। एक नगर में एक साहूकार परिवार था। उनके मुखिया का नाम गोवर्धन दास और पत्नी का नाम मीनाबाई था। उनके दो पुत्र और एक पुत्री थी। सभी के विवाह हो चुके थे। जब छोटी पुत्री निर्मला शादी होकर ससुराल गई तो वहां सभी धार्मिक प्रवृत्ति के थे। निर्मला बहुत सुखी जीवन व्यतीत करने लगी। निर्मला के एक पुत्र और पुत्री हुए, लेकिन पुत्र के जन्म के तीन साल बाद ही उसे कोढ़ हो गया। पूरे शरीर पर सफेद दाग जैसी बीमारी हो गई। ससुराल वालों ने उसका खूब इलाज करवाया, लेकिन कहीं कोई फायदा नजर नहीं आया। तब एक दिन उनके घर पर एक पंडित जी आए। घर वालों ने पंडित जी को अपने पोते को दिखाया और उसके कोढ़ को ठीक होने का उपाय पूछने लगे। पंडित जी ने कहा कि वैशाख मास आने वाला है, आप सभी वैशाख मास का स्नान करो और भगवान विष्णु के तुलसी चरणामृत को सिर पर धारण करो। रोज तुलसी चरणामृत को पियो और अपने पुत्र को भी तुलसी चरणामृत पिलाओ और इसके कोढ़ वाली जगह भी तुलसी चरणामृत लगाओ। ऐसा करोगे तो न केवल तुम्हारे पुत्र का कोढ़ ठीक होगा, बल्कि तुम्हारा घर धन धान्य वैभव सुख समृद्धि से भर जाएगा और इसका तुम्हें असंख्य कोटि गुना फल मिलेगा। जन्मों जन्मों के पापों का नाश हो जाएगा। इस जन्म के सभी सुख और मरने के बाद वैकुंठ का वास मिलेगा। अगर आपको मेरी बात का विश्वास न हो तो इस साल वैशाख मास में व्रत, उपवास, पूजा करो और इसका चमत्कार आप खुद देख लो। तब सभी ने पंडित जी से वैशाख मास की पूजा विधि पूछी और वैशाख मास के धर्म पूछे। उसके बाद जब वैशाख का महीना आया तो पूरे परिवार ने वैशाख मास का स्नान किया, व्रत किया, ब्रह्मचर्य का पालन किया और तुलसी चरणामृत को पीने लगे, सिर पर धारण करने लगे और अपने बेटे को जिसके कोढ़ हो रहा था उसे भी तुलसी चरणामृत पिलाया, उसके पूरे शरीर पर तुलसी चरणामृत लगाया। इस तरह पूरा एक महीना बीत गया। महीना खत्म होते होते निर्मला को चमत्कार दिखाई देने लगा। उसने देखा कि उसके पुत्र का कोढ़ धीरे धीरे ठीक हो रहा था।
निर्मला ने अपने सास ससुर और पति को इसके बारे में बताया। सभी ने भगवान विष्णु को दिल से धन्यवाद दिया। फिर उन्होंने वैशाख मास की पूर्णिमा के दिन पांच पंडितों को जोड़े से भोजन खिलाया और खूब दान दक्षिणा दी और पूरे गांव में प्रसादी का वितरण किया। निर्मला के ससुराल के सभी लोगों ने इसका चमत्कार देखा। निर्मला की ननद का कहीं विवाह नहीं हो रहा था। वैशाख मास का स्नान करने से और व्रत करने से शीघ्र ही उसके विवाह के रिश्ते भी आने लगे। फिर एक दिन अच्छे घर में ननद का विवाह भी हो गया। घर में खूब धन धान्य के भंडार भर गए। फिर एक दिन निर्मला अपने पुत्र को लेकर मायके आई। वहां अपने भाभियों, भाइयों, माता पिता से मिली। सभी ने निर्मला का खूब आवभगत किया। सभी ने निर्मला से बेटे की बीमारी ठीक होने का कारण पूछा। तब निर्मला ने उन्हें पूरी सच्चाई बताई। सभी को महान आश्चर्य हुआ। रात्रि में जब सभी खाना खाकर सो गए तब निर्मला अपने माता पिता के पास बैठकर बातें कर रही थी। निर्मला की माँ ने कहा कि बेटी, तेरे छोटे भाई की शादी को दस बरस हो गए हैं। सभी डॉक्टर, वेद, नीम हकीम को दिखाया, खूब इलाज करवाया, लेकिन तेरी भाभी को कोई औलाद नहीं हुई। हमारी तो उम्मीद ही टूटती जा रही है और तेरे बड़े भाई की कोई पक्की नौकरी नहीं है। दोनों ही तेरे भाई दुखी जीवन जी रहे हैं। एक को औलाद नहीं तो एक को नौकरी नहीं। हम दोनों क्या करें? सभी पंडितों को तेरे भाइयों की जन्मपत्री भी दिखाई, लेकिन कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही। तब निर्मला ने अपने माता पिता से कहा कि आप चिंता न करें, अगले साल जब वैशाख का महीना आएगा तो आप सभी वैशाख मास का स्नान करना, व्रत करना और भगवान विष्णु के तुलसी चरणामृत को पीना और सिर पर धारण करना। आप सबको इसका चमत्कार जरूर देखने को मिलेगा। माँ बाबूजी सब ठीक हो जाएगा। जो पुण्य फल मुझे वैशाख मास का स्नान और व्रत करने का मिला, आपको भी जरूर मिलेगा। इस तरह समय बीतने लगा। जब अगले साल वैशाख का महीना आया तो निर्मला अपने मायके में पहुंची और अपने माता पिता को वैशाख धर्म बताया और वैशाख मास का स्नान, व्रत और पूजन अपने दोनों भाइयों और माता पिता से भी करवाया। निर्मला ने अपने भाइयों और माता पिता से खूब दान पुण्य भी करवाए। साथ ही और पूरे वैशाख मास में बड़ पीपल, आंकड़े, केले, पलाश और बिलपत्र के पेड़ को सिंचवाया, सूर्य नारायण भगवान को अर्घ्य दिलवाया और तुलसी जी में सुबह शाम दिया बाती करवाए। पूरे एक महीने तक सभी वैशाख धर्म का पालन करते रहे। तब वैशाख मास की पूर्णिमा के दिन निर्मला ने अपने माता पिता, भाइयों और भाभियों से इसका उद्यापन करवाया। पांच जोड़ा जोड़ी ब्राह्मणों को भोजन खिलाकर उन्हें खूब दान दक्षिणा दिलवाई।
इस तरह निर्मला सभी कार्य संपन्न करवा के पुनः अपने ससुराल में आ गई। छह महीने के बाद निर्मला के माता पिता ने निर्मला को उसके ससुराल में संदेश भिजवाया कि उस, उसकी छोटी भाभी पेट से है और बड़े भाई को बहुत अच्छी नौकरी मिल गई है। नवे महीने में निर्मला की भाभी ने दो जुड़वा पुत्र पैदा किए। निर्मला ने अपने दोनों भतीजों का नाम राम और कृष्ण रखा। घर में खूब धन वैभव हो गया और वे सभी इस जीवन का सुख भोग कर मरने के बाद वैकुंठ को प्राप्त हुए। यह वैशाख मास के स्नान और व्रत करने का महात्म्य है। आइए अब हम जगदीश भगवान की आरती सुनते हैं। वैशाख मास में कथा कहानियां और महात्म्य में सुनने के बाद आरती जरूर बोलनी चाहिए। आइए आप भी मेरे साथ भगवान जगदीश की आरती बोलिए, इससे महात्म्य में सुनने का संपूर्ण फल प्राप्त होगा। ओम जय जगदीश हरे, स्वामी जय जगदीश हरे। भक्त जनों के संकट, दास जनों के संकट क्षण में दूर करे। ओम जय जगदीश हरे। जो ध्यावे फल पावे, दुख विनसे मन का स्वामी, दुख विनसे मन का। सुख संपत्ति घर आवे, कष्ट मिटे तन का। ओम जय जगदीश हरे। मात पिता तुम मेरे, शरण गऊँ किसकी स्वामी, शरण गऊँ किसकी। तुम बिन और न दूजा, आस करूँ जिसकी। ओम जय जगदीश हरे। तुम पूर्ण परमात्मा, तुम अंतर्यामी स्वामी, तुम अंतर्यामी। पार ब्रह्म परमेश्वर, तुम सबके स्वामी। ओम जय जगदीश हरे। तुम करुणा के सागर, तुम पालन करता स्वामी, तुम पालन करता। मैं मूरख खल कामी, कृपा करो भरता। ओम जय जगदीश हरे। तुम हो एक अगोचर, सबके प्राणपति स्वामी, सबके प्राणपति। किस विध मिलूं दया मैं, तुमको मैं कुमति। ओम जय जगदीश हरे। दीन बंधु दुख हरता, तुम ठाकुर मेरे स्वामी, तुम रक्षक मेरे। अपने हाथ उठाओ, द्वार पड़ा तेरे। ओम जय जगदीश हरे। विषय विकार मिटाओ, पाप हरो देवा स्वामी, पाप हरो देवा। श्रद्धा भक्ति बढ़ाओ, संतन की सेवा। ओम जय जगदीश हरे। तन मन धन सब कुछ अर्पण है तेरा स्वामी, सब कुछ है तेरा।
तेरा तुझको अर्पण क्या लागे मेरा। ओम जय जगदीश हरे। ओम जगदीश की आरती जो कोई जन गावे स्वामी, जो कोई जन गावे, कहत शिवानंद स्वामी मन वांछित फल पावे। ओम जय जगदीश हरे। ओम जय जगदीश हरे स्वामी जय जगदीश हरे। भक्त जनों के संकट, दास जनों के संकट क्षण में दूर करे। ओम जय जगदीश हरे।
जय हो तुलसी मैया की। तुलसी महारानी नमो नमो, हरि की पटरानी नमो नमो। बन तुलसी पूरन तप कियो मैया, शालग राम महापटरानी। जाके मंज मंजरी कोमल मैया, श्रीपति चरण कमल लपटानी। धूप दीप नैवेद्य आरती मैया, पुष्पन की वर्षा बरसानी। छप्पन भोग छतीसो व्यंजन मैया, बिन तुलसी हरि एक न मानी। सामरो सखी माई तेरा यश गावे मैया, भक्तों वर दीजे महारानी। तुलसी महारानी नमो नमो, हरि की पटरानी नमो नमो।